है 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 तो स्टूडिंट्स तो स्टूडिंट्स आज हम आपका क्लास 12 मैथेमेटिक्स में जो 6 चैप्टर एप्लिकेशन ऑफ डेरिवेटिब्स है इसका हम रिविजन देखने जा रहे हैं आपको पता है कि यह 5 एकसरसाइज में बटा हुआ है मिसलीनियस इसके अ इसकी सारी चीजे अशल में टॉपिक बड़ा जैन्में टॉपिक है इसलिए जैन्मी ने क्योंकि जो स्टूडिंट्स ये समझते हैं कि मैं ठीप्रेक्टिकल के साथ नहीं होता लेकिन चीजे बदल जाती है आपने फिफट चैप्टर में क्या पड़ा था आपने टूल लि हमारे पास हैं लेकिन वेपन को चलाना कैसे है वेपन को चलाना भी हम जान चुके थे पिछले लेक्टर में अब भी बिलकुल यहां पर बैटल होने वाली है इस चेप्टर में यह चेप्टर पढ़ड़ा है क्योंकि इसमें एक दम एक्जक्ट आपको देखने को मिलेगा कि क् पांच लेक्टर तो बनाएं इसके लिए अब बनेंगे अब भी बड़ी बात है कि पांच लेक्टर में बगरी सिमट जाए तो बड़ा चेप्टर है लेकिन फिर भी जो पहला आज का लेक्टर है उसमें मैं इस वाले एक्साइस को बताऊंगा देखो जरा यह किस किस चीज आपको पता उनाची की कौन जाएँ पूछे जाते हैं चलिए ठीक है बढ़ते हैं आज हम जो देखने वाले न वो इस exercise से related बाते आजम करने वाले चलिए देखिए आगे का question क्या है यह questions जो मैं आपको करा रहा हूं कि यह questions एक तरह से example problem भी है NCRT की और दूसरे way में हमें exercise का overview भी मिल जाता है यहां पर और अगर आप किसी students को आप में से अगर NCRT के exercise questions में problem हो तो आप इस वीडि rate of change of the area of a circle with respect to its radius r when r is equal to 5 cm यह बोलना चाहरे हैं जरहा question को समझते चलना question की soul देखनी है मैं कि क्या है find the rate of change of the area of a circle जैसे ना यह कहना चाहरे हैं आपर क्या कहना चाहरे हैं यह कहना चाहरे हैं कि जैसे एक circle है इस circle का area change rate of change of the area of a circle with respect to its radius r when r is equal to मुझे वह बता है जैसे एक pond है आपने उसमें पीबल डाला ठीक है ना जैसी आपने डाला तो आप देखते हैं कि एक ripples सी generate होती है पानी में वह ऐसे से ऐसे से करके फैलते में पानी में आगे आगे जाती है लहरे हां मतलब यह इस तरह है ना ऐसे स बढ़ते हैं वह आगे को जाती रहती है आप समझते हैं इस बात को तो इस तरह से वह मालिया आगे को जब बढ़ती रहती है तो यह क्या कह रहे है कि जब वह मालिया स्टार्टिंग में इतनी सी थी इतना सथ हो इलाका यह फैला इतना बड़ा फैलते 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 फिर इतनी भी बड़ी फिर और बड़ी और फिर finally और बढ़गी तो आप देख रहो कि इसमें यह जो Radius जयसे ही चीज़ है, यह Radius जो है यह छोटे से सरकल की बढ़के इतनी भी फिर बढ़के इतनी हो गई और यह बढ़ती जा रही है Radius तो यह बोले हैं जब radius बढ़ी है तो एक और चीज साथ में बढ़ रही है वो चीज कौन है देखो यह इसके अंदर का area छोटे circle का area कितना था इतना था जो इतना दिख रहा है भी छोटे circle का area दिखा नहीं दिखा किसी को छोटे circle का area दिख रहा है न हाँ एक सेकेंड रोकिएगा जब हाँ ठीगा तो छोटे circle का area आपको दिख गया अभी छोटे circle का area इतना था अभी बड़े circle का area जानता है कितने बड़े circle के area को यह पूरा represent करा अभी पूरा बड़े circle का area हो गया जो कि छोटे circle के area से जादा है अभी आप देखोगे तो फिर next time हमें किया देखने को मिलेगा अब इसका area और जादा बढ़ी गया इसना उन दोनों को cover कर लिया इसका area और बढ़ी गया यानि कि जो उसका area होता है वो भी बढ़ता जा रहा है circle का तो सिदे सिदे सब्दों में हम एक बात समझ सकते हैं कि area का बढ़ना radius के बढ़ने पर depend कर रहा है और ऐसी dependency यानि कि यही पूछ रहे है यह बोलना है कि find a rate of change of the area यह d by d of t जब मैं लिखता हूँ न दिहां से समझना इसके meaning क्या है इसका meaning है यह बोलता है change in change in जो भी यहाँ पर होगा with respect to time अगर मैंने नीचे t लिखा हुआ तो इसका मतलब time के respect में change अगर मैं यहाँ पर मालिया कुछ लिख देता हूँ तो मैं मेरा ए डिप्रेजंट कर रहा है एरिया को तो मैं कहना चाहरा हूँ change in area with respect to time अगर मैं यहाँ पर पी लिख देता हूँ परीमेटर जैसा कुछ तुम्हें बोलना चाहरा हूँ change in parameter with respect to time मैं आपर एक्स लिखता हूँ एक्स रिप्रेजंट कर रहा हूँ अगर position को तो मैं कह सकता हूँ change in position with respect to time या नहीं हाँ पर अभी इस present case में यहाँ पर area को मैं relate कर रहा हूँ सीधी सी बात है कि area में कितना change हो रहा हूँ तो time के बढ़ने के साथ या time के time गटने के साथ तो नहीं time के change होने के साथ area में कैसा बदलाव हो रहा है क्या change हो रहा है है अभी इसे यहीं से एक छोटी सी बात समझ लो जो भी answer आएगा अगर वो answer positive है तो वो बताने कि कोशिस क करेगा कि area बढ़ रहा है दीरे दीरे यह बाते discuss होती रहेंगी यह पूरा का पूरा चेप्टर देखना आज के lectures के साथ पूरे पांच lecture आपको clarity आईगी इसमें क्योंकि बहुत सी बाते हैं जिनमें मैं limitation में अभी नहीं बोल सकता आगे use होंगी तो da by dt जो है यह अगर positive है का मतलब यह हुआ यह बोलने कुशिस कर रहा है कि area increases यह मैं general knowledge के लिए बता रहा हूं यह बाते है ना question बहान है मैंने पहली बोल दिया question दो छूटा सा है ऐसी अगर यह चीज पॉजिटिव ना कि निगिटिव वाई तो यह कहना चा रहा है कि area decreases तभी कहना चा रहा है कि area decreases यानि area घट रहा है area घट रहा है यानि कि अगर time के बढ़ने के साथ area अगर change in area with respect to time मैं समझाना चाहूंगा इस बात को मैं इस बात को क्या करना चाहूंगा समझाना चाहूंगा यह जो मैंने side में बात लेगी देखो students example के लिए यह एक कुछ है इसका area मालिया 4 cm2 कुछ ऐसा है 4 cm2 कोई problem तो नहीं है कुछ नहीं है न एक सेकंड रुख जाओ फिर नहीं है इसका area 4 cm2 है जो यह चीज है अभी एक second मैंने बनाया area इसका area 2 cm2 है let's say कमी होगा बड़े वाले से कमी होगा तो 4 cm2 मैंने इसका area suppose किया यानि इस छोटे वाले का area 2 cm2 है और वो total जो बड़ा वाला है उसका area 4 cm2 है माल लिया माल लिया यह t is equal to 2 second की घटना है और यह t is equal to 1 second की घटना है या मुझे more precisely मुझे ऐसा कहना चाहिए मुझे इसको ऐसे कहना चाहिए रुकिए गजरा जिखो ती इस इकोल टू जीरो सेकंड में ऐसा था यानि जब हमने observation दिया तो हमें बड़ा circle देखा हमने अगले सेकंड में जैसे ऑब्जर्व किया हमें दिखा कि आरे यह चीज तो श्रिंग होके इतनी बन गई यह बड़ा अले सेकंड में यह देखने को मिला कि भई 4 cm2 क अब मुझे बता हो कोई मेर से पूछेगा कि डी एवाइ डीटि कोई मेर से क्या पूछ रहा कि डीए डीटि निकालो दी एवाइ डीटि का मतलब है सर्फ और सर्फ एक ही मतलब है वह है change in area with respect to time और एसका meaning है दूसरे शब्दों में डी य वाई डी टी का मतलब यह भी है देखो जरा यह मज़िदार है दिये वाई डी टी का एक और मतलब है वो है अभी धीरे धीरे जग को हम आगे बढ़ते रहेंगे न आपको दुबारा से समझ में आई यह बात कि इन आरी बात यह क्योंकि च्छेंजिन टाइम तो चैंजिन एरिया मैंने से लेंटाइम अगले से नहीं अगले सेकंड में मेरे पास यह हो गई यानि इनिशली मेरे पास 4 cm2 था, A1 मेरे पास 4 था, A2 मेरे पास 2 हो गया बाद में एक सेकंड बाद, इसलिए आप समझ रहोंगे कि इसे D1 और इसे T2 केना चाहिए, मेरे बाद किसी को समझ मार नहीं दोगी, 1 रिप्रेजंट जनरल ही करता है, पहले जो हुआ, 2 रिप्रेजंट करता है, जो बाद में हुआ, है न, तो पहले टाइम जीरो था, उससे में एरिया 4 cm2 था, अगले सेकंड में, यानि T2 में, 1 cm2 बाद, एरिया इतना होगा, बढ़ी घडिया, ठीक है न, तो यह दिख रहे है अगर मैं इन values को यहां place करूँ न, students, अगर मैं इन values को यहां place करूँ कि भई, A2 क्या है, 2, A1 क्या 4, 2-4, T2 क्या है, T2 हो गया 1 second, और T1 था 0 second, मुझे एक बात बताओ, answer कितना है, minus 2, मुझे एक unit लिख दे नीच यह पीछे, क्यों, क्योंकि यह DA by dt को represent करा है, A stands for area, area की unit क होगी, अगर मैंने यह centimeter, मैं बोले हैं, तो centimeter square है area की unit, time की unit की होती है, second होती है, तो इसलिए मुझे से लिख देना चाहिए, centimeter square per second, बड़ा sensible चीच, बहुत ज़्यादा sensible चीच, समझ न, मेरा कुल कहने का मतलब क्या था, कुल मिला कर, कुल मिला कर, मैं यह कहना चाहता था, क da by dt, यानि change in area with respect to time, यानि की area में जो change हो रहा है, वो two centimeter square per second का है, यानि एक second में दो centimeter square का change होता है, मेरी बाद ध्यान से देखो, zero second में अगर area, आपने अभी देखा, अभी अभी देखा, आपने देखा, four centimeter square area है, जैसी घड़ी में एक second आगे वा, area two centimeter square हो गया, four centimeter square पहले थ अगले second में two centimeter square हो गया, आप क्या समझे, आप ये समझे कि एक second में area two centimeter square बदलता है, लेकिन ये negative sign बोला है, बदलना negative है, बदलना negative है, यानि कि two centimeter square बढ़ता नहीं area, घड़ता है, क्योंकि change तो दो तरह का हो सकता है, मालिया में कह रहा हूं कि एक चीज है, उसका area हर एक second मे two centimeter square बदलता है, इसके दो मतलब है, या तो बढ़ता है, या तो घटता है, ये positive और negative sign बताएगा क्यों घटता क्यों बढ़ता है, ये negative sign बता रहा है कि वो घटता है, और देख लो ना, starting में ज्यादा था, फिर कम हो गया, कमी तो हुआ अगले second में, उसने बताया, negative ने बता ठीके ना, तो negative sign क्या represent करता है, आपको समझ में आ गया कि change in area का type कैसा है, positive वाला, negative वाला, increasing वाला, decreasing वाला, ये, ठीके ना, अभी जलो अपने उसमें आते हैं, अभी जो हम से बात हो रही थी, वो करते हैं, ठीके न, यहां से समझना, चलो ठीके, अभी कहां थे हम, अच्छ with respect to its radius, यानि कि area में change बताओ with respect to not time, with respect to radius, ये ध्यान से पढ़ने आली बात है, area में जो change हो रहा है, एक तो area आपको time के साथ बदलता है, आलहर का भी ये छोटी रिपल थी, छोटी बढ़ी होगे, time के साथ दिख रहा है, दूसरा गोले time के साथ नहीं देखना, हमें radius के reference मे बताने कि उसके साथ क्या हो रहा है, जैसे example के लिए, एक train जा रही है, बहुत तेज पर आवर की speed से, है ना, 200 km पर आवर की speed से, एक train भाग रही है, है ना, आप खड़े हो, आपको train क्या बहुत तेज लग रही है, भागती भी हाँ लग रही है, उसके बगल में एक और train भ साथ से चीजे बदल जाती है, ठीक है ना, इसलिए पूछ रहा है कि change in area तो बता ना है, लेकिन time के respect में मत बताओ, radius के respect में बताओ, radius भी बदल रहा है, बैसी करी, radius भी बदल रहा है, देखो ना, radius बदल रहा है, हमने बोला ठीक है, बता देंगे, उसमें क्या बड़ी बात मैंने पहले ही r को radius के लिए stand कर दिया, a area को represent कर रहा है, और जो मेरा r है, वो radius of the circle को represent कर रहा है, tiny instant, बात समय में आ लिए अभी मुझे बताओ, ये बात निकल क्या, आगे बेखिंगे बाद में क्या बोला, लेकिन पहले जीतना मिलावा है, इसे थो थोड़ा solve कर ले, πाई बाहरा सकता है, क्योंकि पाई जैस एक number है, और number constant होता है, constant term differentiation के बाहरा आते हैं, अंदर क्या बचा, अंदर बचा, d by dr of r square, मुझे बताओ, ये जो मैं चीज निकाल लाओ, d by dr, ये किसके equal लागई सामने, सामने equal लागई, pi d by dr of r square, very simple, 2r, जिसके respect में हो रहा है, वो ही term है, वो तो कोई problem नहीं, x की power n वाला formula लगा, nx, nx raised to the power n minus 1, बोलो, problem है, simply ये चीज निकल के आगई, 2 by r, ये भी काफी ज़रा, देखा समझावा चीज लग रही है, circumference, कुछ नो कुछ सोचने लाइक आपके लिए हांपर, कि ऐसा क्या आया, में जो radius के respect में जो change होता है, it is always equal to 2 by r, ये एक तरह का rule type का भी बन लिया, 2 by r के equal है, इन्हों ने का वो तो ठीक है कि 2 by r के equal है, लेकिन हम चाहते हैं कि हमें जब r 5 cm था, उस समय बताओ, जैसे माल लिया, इस छोटे circle में, माल लिया, इस छोटे circle में r की value 1 cm थी, और इस place of r के रखना चाहिए 5 cm, यानि कि मैं आपर रख दूंगा 2 by into 5, यानि यह हो जागा 10 by, answer को कभी ऐसा मत छोड़ना के ला के ला, unit लगा देना, unit कैसे रहा होगे, area है, area की unit क्या होते है, meter square, लेकिन यहां बाते सेंटीमेटर में चल दिए हैं, तो centimeter square बोलना, ठीक है न, और इसे DR just a radius and distance है, चुकि DR है क्या basically, change in R, R2 में से R1 को घटा होगे, 3 cm से 2 cm को घटा होगे, 1 cm तो आएगा ना तब भी, तो इसलिए centimeter, centimeter square by centimeter, अब देखो कुछ students में centimeter और centimeter को काट के सिर्फ 10 by centimeter कह सकते हो, गलत नहीं हो आप फर भी, लेकिन क्या है न, हम नहीं करेंगे ऐसा, इ चीजे समझ में आ रहे है, बिना यहां देखे भी हम समझ पाएं कि centimeter square area को represent करता है, centimeter distance को represent करता है, यानि area और length, area और radius जैसा कुछ ratio है, ताकि मैं बाद में भी समझ में आ पाए, ठीक है न, एक बाद मुझे अभी चलते चलते समझ में आ रही थी, कुछ बोलने लाए, चलो यह समझ में आया कुछ, ठीक है न, चलो अपर याद नहीं आ रही बाद में भूलने मझे बाद रहे है, ठीक है यह नोट करने न, इस result को, यह होगी, चलो देखो, the volume of a cube is increasing at a rate of 9 cubic centimeters per second, how fast is the surface, हाँ, आगई बात याद आ गई, चलो, देखते हैं पहले सी question को, the volume of a cube is increasing at a rate of 9 cubic centimeters per second, how fast is the surface area increasing when the length of an edge is 10 centimeters, इस question को पढ़ लो, पढ़ लो, इतने अच्छे तरीके से पढ़ लो, कि न, आप वहाँ, देखो भी न, आपको समझ में आगे कि question यह पूछ रहे, question आपको पुड़ी तरीके से समझ में तब ही आता है, जब आप भीना question को पढ़े भी बता सकते ह लो, क्यों question पूछ क्या रहा है, मैं data की बात नहीं कर रहा है, data याद करने की बात नहीं कर रहा है, situation, और जहां आपको question समझ में आगया, आपका आदा answer आगया, यहां रहा है, the volume of a cube is increasing at a rate of 9 cubic centimeter per second, यानि कि जो एक कॉने क्यूब है, एक जो highlighted बात है, वो यह क्यूब है, और देखने ज्यरा, यह और यह, और य Вас, यह क्या बन लिंगा, ठीक है, और यह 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 एक तरह का qlabै, जीस कमरे में आप होंगे, वैसा type का कुछ, अगर q material हो तो इस तरह का, तो यह qube है, और इस क्यूब के बारे में कुछ हमें बताया गया कि यह कि इस क्यूब का जो वॉल्यूम है वो नाइन क्यूबिक सेंटिमीटर पर से क्या और बढ़ रहे हैं तो डी वॉल्यूम को रिप्रेजन करना जी मुई वी से और किसके रिस्पेक्ट में बोला गया अट रेट ऑफ न नाइन क्यूबिक सेंटिमीटर पर सेकेंड पर सेकेंड यानि टाइम के रेफरेंस में बात हो रही है इसका मतलब आपको यहां पर डीवी बाई डीटी लिखना चाहिए और वो कितना दिया गया था नाइन क्यूबिक सेंटिमीटर यानि कि जो सेंटिमीटर होता है ना उसक क्यूबिक सेंटेमिटर यानी सेंटेमिटर का क्यूब और नीचे सेकेंड है और आप सभी के सभी जानते हो कि वॉल्यूम मतलब की डाइमेंशन का थ्राइस है ना तो मेंटर क्यूब होता है बेसिकली लेकिन ही छोटी यूनिट है से सेंट्र मेंटर क्यूब तो आप समझ गे इतनी बात जो गिवन है यह बोलना चाहरे हैं वह बोलना है कि देखो वॉल्यूम ने इसका लगादार इतनी स्पीड से बढ़ रहा है कि एक सेकेंड में नाइन सेंटीमेटर क्यूब बढ़ जाता है यह वॉल्यूम जस्ट बढ़ जाता है यह अगर आपको समझ में आया हो थोड़ा सा कुछ तो इस तरह से इसका बाद की तो मुझे में लग रहा है और दिक्कत होगी इसलिए रहने देते हैं समझने में दिक्कत होगी थीज़ा सेंपल सा क्यूब लहने देते हैं अपना ड्रॉबलम करेगा देखो चलो यह इस क्यूब के बारे में बोला गया कि इसका सर्फेस एरिया इंक्रीज़ करेग मतलब बोल रहा है कि इसका जो सरफेस एईरिया का जूचीन सरफेस एकोभी अगर मैं एस से रिप्रेजट कर लूं अगर आप बोरा ना मानें तो सब्सक्राइब में जो चेंज है इंक्रेजिंग लेंग लेंट और अब लों किसके बात करने चाहरा होगा क्योंकि जिसके बेंगे कुछ आधरो किया जब कि लिए यह कूल रहा है wa 現在 कि उसमें इसकी वैलिव पूछ रहे तो पहले जो डिवन डेटा अपना पहले उसी को थोड़ा सा क्या करने सिंप्रिफाइ डिवन डेटा गीवन डेटा क्या कहता है कि dv by dt is equal to 9 cm per second, यह बोलता है, हमें पता है कि यह बात cube की चली है, और cube का जो volume होता है, वो कितने होता है, हम जानते हैं, कि cube का volume a cube होता है, a cube होता है, is equal to 9 होगी, अभी मैं unit लिखरा, जब solve करते वे चल रहा हूँ, मुझे बताइए, यह इस चीज को अगर मैं simplify करना चाहता हूँ, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, इस ऐसा, 3a square, dv by dt, is equal to 9, कई ऐसा मत समझना कि a constant है, 0 कर लिए, generally a constant जैसा लेते न, ऐसा नहीं है, अपर आप खुद situation के according देखो, जब आपका यह बोल रहा है कि volume बढ़ रहा है, volume बढ़ रहा है तो आपकी sides, obviously क्या होगी, edge, जो length होगा वो बढ़ेगा यह न, तो इसलिए a कोई variable है, constant नहीं है, इसलिए मैंने a को as a variable treat किया, और आप जानते हैं कि मैंने 3a square लिखा, x की पार n वाले formulae से, लेकिन उसकी बाद क्योंकि यह a है और यह t है, तो इसलिए मुझे a को दुबारा differentiate करना पड़ा chain rule लगाने की कारण, आप एक बात समझगे कि हमसे पूछा गिया था, तो मैं हाँसे कह सकता हूँ सीदे-सीदे, की da by dt जो हो गया, वो अपना कितना निकल के आ गया, 9 over 3a square, और आप इसे जब solve करेंगे, तो आपके पास da by dt की जो value आईगी, वो आईगी, 339 over a square, फिलहाल आपके पास da by dt की value इतनी आईगी, यह क्या चीज है, यह वो चीज निकाल लिया आपने, जो कि आपको दिया गया data था, उसको थोड़ा सा और ज़्यदा आपने expansion यह उसका किया, तो आपको यह result मिला, लेकिन आपको student बोला किया था निकालने के लिए, आपको बोला किया था, इस चीज को निकालने के लिए, area को, अगर आप चाहो तो surface area है वैसे हो, आप चाहो तो उसे da से भी represent कर सकते हो, आपकी जैसा अच्छा लगता हो, तो मुझे समझ में आगिया कि अगर मुझे da by dt चाहिए, और a किसका है, यह cube का, और cube का area आप सभी को आना चाहिए, मैं भी discuss नहीं कर रहा है, आप से आपको आना चाहिए, 6a square होता है, cube का area, आप जब इसे further solve करोगे तो आप देखो कि 6 बाहरा आगिया, अंदर बचा d by dt of a square, और हम यह भी जानते हैं कि a कोई constant term नहीं है, यानि कि इसका मतलब student 6 2a, देखना जरा थियां से, 6 यहाँ पर है, 6 यहाँ पर है, और a square का मतलब 2a da by dt, आपको यह समझ में आ गया, समझ में आया है नहीं आया, 6 2a da by dt हो गया, इसका मतलब students हम देख सेखते हैं कि यह result जो basically equal हो गया, 12a da by dt के, 12a da by dt के यह चीज़ क्या होगी, इक्वाल होगी जो कि क्या निकला हमारा da by dt है, यानि कि change in area with respect to time हमारे पास यह निकल के रख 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 रहा है, और इन्होंने हमें बोला था कि change in area उस समय बता हो आप जब आपका जो edge होगा, वो 10 cm का हो, जब edge 10 cm का हो, यानि कि when a is equal to 10 of centimeter, a 10 cm हो, और आपको एक अच्छी बात और पता हो निक्शी कि da by dt हमें पता है कैसे यहां से, यहां से कैसे पता चला, क्योंकि question ने यह हमें information दी थी, यह volume वाली, इसको जब हमने थोड़ा सा solve किया, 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 तो हमारे पास यह result आया था, यानि यहां पर जब मैं इसको और लिख सकता हूँ, 12a, da by dt के place में 3 upon a square लिख सकता हूँ, ऐसे करकर, इस a को cancel कर देगा, 12th रिजा 36 होता है, और नीचे पर a बच जाएगा, और क्योंकि at a is equal to 10 पर बात करनी है, तो आप जब a की value 10 रखोगे, तो 36 by 10 यानि कि 3.6 आ जाएगा, और आपको पीछे से unit जरूर लिखनी चाहिए, जो चीज़ आप निकाल रहे हो वो area है, area यानि की centimeter square और time यानि की second, आप समझ सकते हो कि इसकी unit centimeter square पर second लोगे, ये बात है, थोड़ असा मैं कुछ बात भी करना चाहूँगा, आप से इसके related, देख लो इसे, है simple सी चीज, ठ लिखी जानी चाहिए थी ठीक है, आपको समझ में आरी है बात, प्रॉपर तरीके से लिखनी चाहिए थी, da by dt यहां से हमें find करना है, और ये चीज हमें given थी, ये चीज हमें given थी, और इसी चीज को मैं आगे बढ़ाते हैं यहां, और यहां के बाद ऐसे फिर यह answer result यहां का आया, ठीक है न, उसके बाद जो हमें काम करना था, वो हमने यहां से सुरू किया, अब थोड़ी से एक बात समझ लेना जरा, da by dt का मतलब, जो हमें चीज निकाल ली है, da by dt का मतलब किया, change in area with respect to time, ये इसका मतलब है, ये इसी को आपको बता है, दूसरे शब्दों में यहा अब मेरे यहां से यहां आने में, जो distance travel वा जितने time interval में, वो मेरी velocity रही होगी, अगर मैं उसे divide करतूँ time से तो, है न, तो change in position with respect to time, जो होती है, वो velocity को represent करती है, जो जितनी ज्यादा जिसकी position, जितने time interval में, अगर माल लिया, एक second में मैं यहां से यहां गया, और एक second में आप यहां से एक kilometer चले गए, तो आपकी velocity ज्यादा है, इसका simple सी बात है, क्योंकि आपका position change ज्यादा हुआ, यहां पर position का change नहीं होता, यहां पर area का change होता है, जैसे यह चीज जब बड़ी हो रही है, जब आपका cube बढ़ रहा है, तो आपका area भी बढ़ रहा है उसके साथ यानि कि area बढ़ रहा है, मतलब area change हो रहा है, और area change हो रहा है, यानि area के पास एक velocity है, overall area के पास एक velocity है, उसी को represent कर रहा है, यह दिया रखना है इस चीज को, और वैसे ही एक और बात बोलना चाहूंगा, कि यह किसी को हो सकतर स्में feel ना आया हो, कुछ समझ ना आया हो, calculation तो होगी, starting में, starting में, जब यह starting में होगी ना यहां पर, जब मैं इसे यहां से फै कराऊं, इसकी velocity 0 रही होगी, जब यह थोड़ी दिर बाद यहां पर आयोगी ना, इसकी velocity increase कर रही होगी, इसकी velocity increase, increase, increase करते वे, finally यहां पर सबसे ज़्यादा होनी वाली, तो आप एक बात क्य देख रहें इसमें कि इसकी velocity हर instant पर बदलेगी, वैसे ही वो हम से पूछ रहा था, कि at ten second पर इसकी velocity क्या है, किसकी area की, और निया, ठीक कि वेलज मेंतर हाट्वा है, वैसे समघा लिए, वैसे समयां slips Iya सब्सक्राइब करना तो बहुत ही आसान है एक मिनिट का काम है आपका अंसर निकल दायागा लेकिन इसी बहाने कुछ थोड़ा कूशिस करते हैं समझ में आये कुछ क्या कहना चाहरे है क्या सिचुवेशन है थोड़ा खेलते वी चलते है एक स्टोन को जो एक क्वाइट लेकर बिल्कुल शानत एकदम जील है उसमें पत्थर डाला गया है और क्या देखते हैं कि उसमें सर्कल्स जनरेट हुए आप जानता है रिपल टाइप है एटा स्पीड है फोड़ सेंटिमेटर पड़ सेटिंड की स्पीड से वह आगया बहाग रहे तो वो फिर आगे की बात कर दो निया पहुआ चोंड कि य Creation यह इसे चोटा सर्कल यानी कि यह उस समय की बात है छोटा सर्कल उससमें की बात जैसे अपने पत्थर डाला तहां से स्ब्सकन के घटना ती यह उसे जो आपका पत्थर डालने को जो में जो एक लेहर उठी जो सर्किल बना वह सर्किल में इतना बड़ा हो गया जानी कि वह जब आपने अब्सर्व किया था यहां था अगले सेकंड में यहां आपका सर्कल भागता है अब जरा समझने इस बात को इस बात को जरा समझीगा ये एक सडोन है यहां से चोटा सरल समय जैसे स्टूडिंट अगर न यहां से यहां से तक का डिस्टेंस और यहां से यहां करका सोनल नने अब यह क्या है कि जो सरकल आटने शंचीडस supports these बघाग रहे सर्कल बघाराय तो कैसे समझे सिर्कल का बागरा मतलब क्या सब्सक्राइब has की उसने कि सब्सक्रेंब लिए आपको क्या समझें आए से कंसर्कल की सफिट शाड़ का इस er स्पोइंट यहाँ पॉइंट से मिलके बना और है पॉइंट की स्पीड है इन पॉइंट्स की स्पीड होगा यह सारे पॉइंट सर्कल जनरेट कर रहे हैं यानि की न देखो जहां से जब यह जाती है फिजिक्स के स्टूडेंट अगर होंगे तो आप में से कोई तो हाइगेंस ने भी ऐसा ही कुछ कहा है ध्यान रखना हाइग चलो देखो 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 स्टूरेंट्स यह सब भी पॉइंट से सर्कल के उपर यह सब भी पॉइंट्स ना जितनी स्पीड से यह भागेगा यह भी भागेगा यह भी भागेगा हर पॉइंट इक्वल स्पीड से ही भागेंगे कोई पॉइंट ऐसा नहीं होगा कि कि यह हो मतलब यह हुआ जितनी स्पीड इस पॉइंट की यहां से यहां से हेगी हर रही स्पीड की स्पीड है ca मिए Giving दो हम कहने यह सर्कल की स्पीड यहां से अब मुझे वाब बिताओ मैं अगर कहता हो कि यह वाला थी टू टाइम है और मैया है कहता हूं कि यह स्टार्टिंग में टीवन टाइम है यानि जब हमने ऑबजर्व किया थे शमझतो रहे हो बात को जब हमने स्टाट देखना स्टाट किया था इस पॉस्ट को माली ends observing डिस्टेंस है वो आरवन था नहीं था बताओ अब जब वो टी टू टाइम पर पहुंच गया तो उसके कोरिस्पोंडिंग जो रेडियस है वो आरटू है कि निये मुझे बताओ कि पूरे सर्कल को भूल जाओं सिस्पॉंट को याद रखो ये पॉइंट को मैं जूम करके दिखा रहा हूं यहां पर कि यह प्रकी पॉइंट यहां से आरवन दिस्टेंस पर है is घृति थोड़ी दिरवाद क्या होता है यह पॉइंट यहां से भागतावा यहां पर पहुंचता है यह पीछे से नहीं भागा भागा यहीं से ती टू टाइम यह इसके रेफरेंस मिलिया जा रहा है और अब इसका डिस्टंस कितना हो गया आर टू हो गया अगर मुझे बताना है कि इसकी की स्पीड कलिकशिता है जितना इसका डिसेड हो यह तक क्योंसली से लेकर यहां तक आने में टैम लिया याणि स्प्टैइम पहुंचने कि और आप जानते हो कि R1, R2 को हो है radius है final initial time है दूसरे सब्दों मैं इसी को DR y dt कह सकता हूँ ना तो असल में जब हम कह रहें कि DR y dt है तो हम कहना चाहरें कि change in radius with respect to time और यही चीज़ रिप्रेजन कर रही है पहले वाली जो circle थे और जो दूसरे वाले circle में पहुँचने तक का velocity है ना इस point की यहां तक पहुचने की speed को represent कर रही है यह चीज़ इस point की यहां से यहां तक पहुचने की speed को कर रही है यह चीज़ यह point यहां था यहां से यहां पहुंचने का चिए सब्सक्राइब कर रही है इस पॉइंट इस सब्सक्राइब कर रहे चीज़ और कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने आपको आता पहले से कांसर निकालना वो कोई बड़ी बात नहीं मैं सोच रहा हूं इस पर थोड़ा सा सोचे समझे आगे बड़े नहीं तब ठीक रहता है तो मुझे समझ में आए कि जो डियार वाई डीटी है जो सर्किल की स्पीड है वो दे रिखी है जानी कि कि किसी भी सर्किल का कोई पॉइंट उठा तो जैसे मैंने यह पॉइंट उठाया अगले से कहां होगा यहां से 4 संटी मेटा ये भी 4 cm आगी होगा ये चीज़ है ये है बात समझोंगे आप अभी आगी की बात करने लगा ये बोले आपको एक जानकारी हमने देदी हमने वोला ठीक है तो ये बोले अभी हमें भी बात बताओ आप वो ये कि हाव फास्ट इस दा इंक्लोज डिया इंक्रेजिंग जब इस सर्किल बढ़ता रह रहा है ये सर्किल का पहले एरिया कितना थ जैसी सर्किल का रेडियस बढ़ा तो आपको पता है वी तरह बंगा बदल गया तो अब एरिया कैसे बढ़ रहा है किस rate से बढ़ रहा है अब मुझे आप बता सकते हो इस picture में वो बढ़ने वाला area कौन सा है बता सकते हो बताओ तुझे रहा है यह है वो बढ़ने वाला area सिर्फ यह बढ़ने वाला area कि यानि कि टोटल एरिया में से उस छोटे सर्कल का area घटान घटके जो मिलने वाला वह बढ़ाओ एरिया यह जांते हो क्लास टंट पर पढ़ा हो हमने ट्वेंट लेशन हाव फास्ट इस दें इसकी बात कर रहे हैं यह कितनी तेरी से बढ़ा इसक और डी बाईट का मतलब क्योंगा डी बाईट्य अफ एमतलब कि एरिया उफ सर्कल ये एट आफ सर्कल पाय ऑर स्कॉर्ब आर कॉंस्ट नहीं है क्यों तो बदल तरहरे है हार तो सब्सक्राइव गवारा जाएगा अरडी बाईट ऑफ आर्डी अफ इसकुर अंदर बच जय जाए की टी अलग चीजह है और अलग चीजह समझ आगे अगल यानि कि जो हमारे पास डीए बाइडी टी की वैल्लिव हो हमारे सामने है कि two-by-r डी-r by DT की वैल्यू आ गई 8πR में लगए कुछ unit वगेरा होनी चाहिए इसकी लगाने के लिए unit होनी चाहिए कि इसकी कुछ हाँ होनी चाहिए ए क्या है area centimeter square होगा वो तो कि हाँ centimeter में बात चल लिए centimeter square per second यानि कि हमें पता चलिए कि जो ये circle है circle में जो हर अगले second में या जो हर second में, हर अगले second में 8 pi r cm2 का area बदलाव हो रहा है इसका यानि कि अगर मैंने सोचा था कि 0 second का circle है और ये अगले 1 second का circle है बड़ा वाला तो इस 0 second के circle से 1 second के circle में पहुँचने में जो area में बदलाव हुआ वो बदलाव हुआ 8 pi r का और वो इस picture में कहां पर है वो इस picture में ये है ये ये दो circles के बीच का जो इलाका है वो दो circles के बीच का जो इलाका है वो तो students da by dt हमारे 8 pi r आगे है यानि कहना चाहरा है कि जो एक second में जो area में बदलाव होता है circles का वो 8 pi r cm2 का है और अगर हमसे question है बोला कि ये r is equal to हमें कहां पर बताओ at 10 cm पर बताओ आपको कुछ नहीं करना r की value 10 cm यहां पर आप place करोगे तो da by dt के value निकल के आ रही है 10 into 8 यानि कि 85 cm2 per second है बस simple सी बात है ये आपका question होगा important बात ये है कि da by dt represent किसे कर रहा है वो बता रहे कि हर अगले second में हर एक second में वो जो area में change है यानि कि जो मैंने green clear की line है बेगे student question है the length x of a rectangle is decreasing at the rate of 3 cm per minute and the worth y is increasing at the rate of 2 cm per minute when x is equal to 10 cm and y is equal to 6 cm find the rates of change of the perimeter and ये ये बोला गया बहुत simple सा question है आपको से समझते वे चलना चाहिए कि एक rectangle है इस तरह का एक rectangle है इस rectangle की ये आपकी हो गई इसकी length length को ये x से represent कर रहे है इन्होंने गोला कि x suppose कर लो इसे और ये आपकी वर्थ है और इसको इन्होंने y से represent किया ये कह रहे है कि इसकी जो length है न वो decrease कर रहे है rate of 3 cm per second यानि कि जो length है वो decrease कर रहे है कुल मिला अगर उसमें change हो रहा है length में और with respect to time हो रहा है क्योंकि आपको पीछे पर minute दिखाओ minute time की unit है और वो कितने के speed से 3 cm per minute की speed से वो क्या हो रहे है decrease कर रहे है और अगर वो decrease कर रहे है और at the rate of 2 cm per minute यानि कि 2 cm के 1 minute में 2 cm के हिसाब से वो बढ़ रहे है इसका मतलब positive का सहीन है बोलने है when x is equal to 10 cm यह given data है अपने पास जो यह चीज आपको दिख रही है यहाँ पर यह given data है जो हमें मिला हुआ यह given data है जो हमको मिला हुआ था यह हमने इसको यहाँ पर रहती है अब ही हमसे क्या पूछा गया पहला question यह हमसे पूछा गया कि at कहां पर पूछ रहे है at x is equal to 10 cm at x is equal to 10 cm and y is equal to 6 cm हमसे पूछ रहे है कुछ चीज़े वो यह है कि एक तो बताओ कि perimeter जो है इसका जो इसका perimeter उसमें क्या होगा रेट चेंज नियानि कि rate of change of perimeter किसके परिमेटर का चेंज पूछने time के respect में perimeter हम जानते हैं किसी भी rectangle का क्या होता है रही टू टाइम्स उसकी length प्लस उसके बढ़त है यह होता है यह होता है तो तो constant बहार आ जाएगा अंदर बचे दीवाइडी टी ऑफ एक्स प्लस वाई इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि तू टैम्स डीएग्स बाइटी अपॉन डीवाइड प्लस डीवाइडी यह होगा अब मुझे बताए यह स्टूडेंस यह चीजह क्या हमें पता है यह नहीं पता हमें इसली पता है कि गिवाइड गोड़े में सकत्राइड कि टीवाइड प्लस वह लगतां माइनस ओड़्ी एक समय तो आपको एगोगी कि नीचे पर आएक और समझ मैं होगी नेगिए इस बात को कि जो पैरीमेटर वो कम हो रहा है ऐसी सिच्वेशन जब हो रही है तो पैरीमेटर में आपकी कमी आ रही है एक बात तो इसमें यह बताई इसका जो सेकंड पाट है उन्हाने हमसे पूछा गया था वहाँ पर है ना पूछा थीक है कोई दिक्कत नहीं मैं एक बात सूच रहा था कि इसमें एक और य का यूज क्यों नहीं वहाँ तो नहीं वहाँ यूज नहीं हो पाया इसका क्योंकि एक पर डिपंडेंशी कहीं आई नहीं कोई सेंड में रखने की ज़रूरती मीं पड़ी लेकिन अभी जो से क्योंकि दोनों के वैरिएबल हैं था यह मनें कर दिया है मैं बस हमें कुछ नहीं लोगेशी घ्ट क्लेस करनी घ्ली तो हमेपता फार्द यहानी कि मैं इसे सोट्व एकस भाइग रहा रहा है एरिया यह रिजल्ट आया लेकिन यह एक्सवाइपर डिपेंडेंट आ रहा है और हमसे बोला था कि यह तब बताओ आंसर जब एक्सटेन होगा वाई सिक्स होगा जब एक्सटेन होगा और वाई शिक्स होगा यह यानि कि 20-18 यानि यह प्लस 2 cm2 पर मिनट यह रिजल्ट आया यानि आप सम्झाओंगे क्या हुआ यहां पर यहां पर कुछ नहीं यह बोलने चाहरे कि जब ऐसी सिचुएशन होगी जो जो हुई थी एरिया बढ़ेगा और 2 cm2 पर मिनट यह हिसाब से बढ़ेगा एरिया बढ़ेगा और यह घट जो यह x है x आपके number of items को represent कर रहा है और उसके corresponding जो आपकी cost आती है वो इस function से decide की गई है यानि कि जो आपकी cost आती है वह से कुछ fix नहीं है कि मतलब वो depend करती है इन factors पर यानि मेरे कहने का मतलब ही है कि x आपके कितने product बने मालिया आपके 10 product बने तो x 10 रख दो यहां भी 10 यहां भी 10 आगा यहां भी 10 आगा आप जो value आपके निकल गएगी वह आपकी cost value 10 products के लिए अगर आप यहां पर 9 रख दो एक्स के प्लेस पर 9 रख दो 9 रख दो तो 9 products के लिए यानि कि यह cost function एक तरह से जो बता रहा है कि आपका जो product जितने product बनेंगे उसके हिसाब से कितन to यहां पर 0 place करता हूं मुझे बताइए यह 0 यह 0 यह 0 यह कितना आगया 5000 यानि जब आप एक भी product नहीं बना रहे तो आपके 5000 की cost आ रही है क्या यह logical है जो आप एक भी product नहीं बना रहे है आपके 5000 कोस्ट हां logical होगा कोई बड़ी बात नहीं है इसलिए logical होगा क्योंकि यह cost पड़ेगा तो इसने सारी बातों को उसमें जॉइन कर आप है जरूरी नहीं है कि वह बाते उसे डिरेक्ट लिया इंडरेक्ली रिलेट कर रही होंगी इसलिए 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 एक product भी नहीं बना रहा फ्लर भी उसे 5000 रूपेद देने पड़े यह बात है ठीक है समझ मार्जिनल कॉस्ट रहें कि मार्जिनल कॉस्ट कुछ और नहीं है वह क्या है इंस्टेंटीनियस रेट आफ टोटल कॉस्ट एड एनी लेवल ऑफ आउटपूट आउटपूट यानि एक्स जो इस तरमें प्रडेक्ट से यानि कि यह कुछ और नहीं है instantaneous instantaneous rate of total cost समझाता हूँ इंस्टेंटिनियस मतलब मिलाकर होता है आपको उसको डेरिवेटेव लेलना जैसे instantaneous velocity होती है रिप्रेजेंट करते हैं dx by dt से यह ना यह बोला है उस particular instant पर उस particular instant पर जो आपकी cost आई थी उसका उसका पर यूनिट जो आपके प्रडेक्ट से उसके साथ जो एक रेशियो है या जो आप डेरिवेटेव करें वो है उसके एक्वल है यानि कि वी मीन इस्टेंटिनेस rate of total cost at any levels of output इसका मीनिंग यह हुआ यह मार्जिनल रेट आफ देको रेट है न और रेट इसी चीज़ को रिप्रेजंट करता है रेट मतलब डी बाइडी मतलब है रेट मतलब होता है चेंज इन तो आप यहां पर इजी नहीं देख सकते हो कि इस चीज़ का डेरिवेटेव ले लो 3x स्क्वाइर टाइमस 0.05 प्लस सॉरी माइनस इसको देखो डेरिवेटेव ले लो 2x आ जाएगा आगे से अब बाकी जो कुछ बचावा मैं लिख देता हूं 0.02 प्लस 30x का 30 हो जाएगा यह हो जाएगा यह आपके पास इसकी वैल्यू आ गई जो आपने इसका विद रिस्पेक्ट टो एक्स आपने इसको डेरिवेटेव लिए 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 3x स्क्वार हुआ बाकी लिख दिया और फिर यह 4x हुआ नहीं सुरी 2 आगे आया तो 2x हुआ और वो मैंने ऐसे लिख दिया 0.02 और बाकी का 30 हुआ आपका एक छोटा सा काम है यहाँ पर x की वैल्यू यहाँ पर x की वैल्यू 3 डालके रिखो जो भी आंसर आएगा वो आपका रिजल्ट होगा ठीक है ना वह कूदता तुम में च्रही ब्लोल रहीं की मायार नियून पर जो अपने ए जनर्त का आंए, वह होगा वह एक्वल है आपका जो टोटल रवेन्यू जनरेट हुआ था उसका राइट देखिए यहां देखना फी मीन दर रेट ऑफ चेंज ऑफ टोटल रवेन्यू विद रिस्पेक्ट टुदी नंबर ऑफ आइटम सोल्ड ऑफ अन इंस्केंट और यह जो एक्स ही मांघिनल रवेन्यू क्या होता है यह इन्होंने बताए ही इन करने मैं इंछ में यह नहीं है कि इसका डिरिबहल ले वे उस समय आपका marginal revenue कितना generate हो वो बताना है और हम जो यह निकालने यह marginal revenue ही है इसे derivative लेंगे तो 6x होगा यह 36 होगा यह एक general formula है लेकिन हमें क्योंकि निकालना है जब 5 product sale होता है तो पितना revenue marginal revenue generate होता है तो हम यहाँ पर x के place पे value डाल देगे यानि कि 30 plus 36 यानिकि 66 आप यीए unit क्या लिखनी चाहिए मुझे इसकी यौनिट मुझे मुझे लिखनी चाहिए इसकी जो ये युणिट है क्या है कुछ पूरी चीज को कुछ यूनिट नाम नहीं दिया रूपीज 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 है इसका मतलबी 606 रूपीज मार्जिनल रवैन्यू का दूसरे सब्सक्राइब मतलब यह वा कि जो आपका सब कुछ हटा उठागे जो आपका अपना फुद का फाइदा है जैसे मालिया के चीज का रावैन्यू सब्सक्राइब लेक्न उसको बनाने बुआने कुछ खड़ा होगा मालिया 30 रूपीज का खड़्चा हुआ 100 revenue generate हुआ तो इसका मतलब यह वा कि 70 रुपए आपके marginal revenue जो आपके खुद किये 30 रुपए उसमें से वोगे ठीक है न तो ऐसी बात है समझ में आगई बात ठीक है क्योंकि आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो मैं जो बात कहना चाहरा था एक बार आप एक काम करो revenue निकालो एट फाइब पर सिर्फ revenue में निकाल ना थ्री इंटू ट्वेंटी फाइफ प्लस थर्टी सिक्स इंटू फाइब प्लस फाइब सेवन्टी फाइब प्लेस और यह इसे एड़ करना असी और यह हो अगर एक जिरो गया तो मार्जिनल जो नॉर्मल रवेन्यू वह आपका पांच आ रहा फिर भी इसका मतलब आप बताना मुझे कमेंट बॉक्स में क्या पूचा मैंने मैंने बूला कि अगर एक बी प्रड़क्ट से नहीं लेकिन यह पांच जो निकलावाई किसी रिप्रेजंट कर रहा फिर यह आपने बताना है चलिए चलिए ठीक है स्टुडेंट मुझे लगता है अभी हमने जितना करा इसको आपने प्रेक्टिस करना चाहिए अभी हम मिलेंगे अपनी एक्साइज 6.2 में जो इंक्रीजिंग जो भी क्वेरी हो आप कमेंट करके मेंट से पूछ सकते हैं अभी के लिए स्टुडेंट सितना ही मिलते हैं अबने नेक्स टेक्चा में डिलें गडबाई सी यूफ टेक केर